Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे IREDA के बारे में। देखो, ये एक अपडेट वीडियो रहने वाला है। यहाँ पे हम लोग इस कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स को भी प्रीवियसली डिस्कस कर चुके हैं, जितना भी हम लोगों ने डिस्कशन करना था अराउंड द वैल्यूएशंस वो कर चुके हैं। हाँ, यहाँ पे एक बार वैल्यूएशंस को दोबारा से थोड़ा सा समझेंगे। स्टॉक का पी फोर्टी के अराउंड है। कंपनी का बिजनेस फाइनेंस का है in to the renewable energy sector, तो वो एक फैक्टर आपको समझना है। कंपनी का बिजनेस जो है यहाँ पे it's one of a kind and बार बार ऐसी कंपनीज हमें नहीं देखने को मिलती है, वो एक फैक्टर समझना है यहाँ पे आपको। सेल्स ग्रोथ बहुत बढ़िया है। फॉरवर्ड लुकिंग अगर आप टू डेकेड थ्री डेकेड का भी विजन रखते हैं तो आप देखेंगे कि रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर जो है उस सेक्टर के अंदर जिस तरीके की ग्रोथ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड इंडिया यहाँ पे नेट कार्बन जीरो होना चाहता है बाय 2070, तो उसके अंदर जो है रिन्यूएबल एनर्जी का एक सबसे बड़ा प्ले रहेगा ही। That is something that you should understand. अगर हम लोग यहाँ पे एक चीज समझते हैं जो प्रॉब्लम का पार्ट रहा है वो मैं डिस्कस करता हूँ। That is the sellings by F I S and D I S. यहाँ पे डी I S ने अपने स्टेक को हेवीली एग्जिट किया था, पब्लिक के पास में स्टेक हमें यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आया, वो एक फैक्टर आपको समझना है। प्लस यहाँ पे इलेक्शन हो गए, उसके बाद में बजट हो गए, दो चीजें जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, बट इलेक्शन प्राइमरी है जिसकी वजह से मार्केट भी इतना ज्यादा वॉलेटाइल है। दूसरी चीज ये रहती है कि अगर आप थ्रू आउट द डे IREDA के अंदर बिड आस्क स्प्रेड देखोगे ना तो यू विल सी कि यहाँ पे सेलर्स काफी ज्यादा रहते हैं, मतलब थ्री फोल्ड फोर फोल्ड जो है यहाँ पे हमें सेलर्स देखने को मिलते हैं। वो एक फैक्टर यहाँ पे आपको अल्टीमेटली कंसिडर करना चाहिए। देखो, और सेलर्स हैं कौन वो भी एक बार डिस्कस करें तो अल्टीमेटली जिन लोगों ने यहाँ पोजीशंस बनाई थी, इन जोन्स में पोजीशन बनाई थी, वो लोग जो है यहाँ पे छोटे से भी प्रॉफिट को हमें रियलाइज करते हुए नजर आ रहे हैं। तो वो एक फैक्टर यहाँ पे आपको समझना है कि सेलर तो अल्टीमेटली जब तक इसका मोमेंटम ब्रेक नहीं होता एंड अपने ऑल टाइम हाई की तरफ हेड नहीं करता है स्टॉक, तब तक जो ये वाला पार्ट है ना ये तब तक रहता हुआ नजर आ ही सकता है अल्टीमेटली, एंड वो एक फैक्टर यहाँ पे आपको कंसिडर करना चाहिए। एनीवेज, अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं इस कंपनी के इस समय लेवल्स की, तो देखो एक, एक तो पैटर्न, चैनल पैटर्न के साथ में स्टॉक ऊपर जा रहा है। दूसरी चीज, आज के दिन जो क्लोजिंग मिली है वो थोड़ी सी डाइसी एंड पर है, बिकॉज 186 पे एक सपोर्ट रीजन था एंड उसको ब्रेक करके क्लोजिंग मिली है। वॉल्यूम के अंदर कोई एक्सेप्शनल सर्ज नहीं देखने को मिला, बट जनरली भी पब्लिक पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा है। 38 मिलियन का volume is like too much, तो वो एक फैक्टर आपको यहाँ पर समझना है अल्टीमेटली। अपर एंड के लेवल्स की बात करें तो वो 215 का लेवल है एंड फाइनली स्टॉक ने यहाँ पे एंट्री ले ली थी। देखो इस जोन में एंट्री ले ली थी एंड ये जोन जो है कंपैरेटिवली इंपॉर्टेंट जोन है, यहाँ पे कोई ज़्यादा रेजिस्टेंस बैंड नहीं है स्टॉक के लिए, तो वो एक फैक्टर आपको यहाँ पर कंसिडर करना है। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये कि क्लोजिंग मिलने लगी थी, वॉल्यूम के अंदर भी जनरल सर्च था, बट आज फिर मार्केट के जिस तरीके से सिचुएशन रहे उसका भी इफेक्ट यहाँ पे हमें देखने को मिला। प्लस जो स्टॉक में सेलर्स का प्रॉब्लम है वो एक फैक्टर है। तो ये दो चार चीज़ें हैं जो यहाँ पे आपको कंसिडर करनी है IREDA के केस में। देखो, अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म है तो फिर ये छोटा टाइम फ्रेम इतना इफेक्ट नहीं करना चाहिए, बिकॉज अभी तो जनरली मार्केट्स ही ज़्यादा वॉलेटाइल है। अगर आप ये दो तीन महीने देखोगे तो मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी रही है, आने वाले दो महीने भी वॉलेटिलिटी रहती हुई नजर आ सकती है। तो वो एक फैक्टर यहाँ पे आपको अल्टीमेटली समझना है। But with that said, I really hope you guys enjoyed this episode. अच्छा, एज अ डिस्क्लेमर, ये स्टॉक हम लोग होल्ड करते हैं, वो एक फैक्टर था। But with that said, I hope you guys enjoyed this one. कोई भी डाउट है please feel free to ask in the comment section below. हाँ, एक क्वेश्चन ये जरूर आता है कि यहाँ पे मैंने इस रेट पे लिया हुआ है, मैं क्या कर सकता हूँ। देखो, सबसे पहले आप सोचो कि आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया हुआ है कि आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया हुआ है, मोमेंटम के लिए लिया हुआ है, तो अपने टारगेट्स और अपने स्टॉप लॉस के साथ में स्ट्रिक्ट रहो, मैं आपको यही चीज़ कहूँगा। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया हुआ है, focus on business of the companies, focus on results of the companies. And right now जो ट्रैक पे कंपनी फंडामेंटल है वो हमें अच्छा नजर आता है, बिकॉज अगर आप यहाँ पे ग्रोथ देखोगे तो बहुत ही कम कंपनीज में इस तरीके की ग्रोथ हमें नजर आती है, वो एक फैक्टर आपको समझना है। And given the margin of the company they are awesome, तो वो एक फैक्टर है। With that said, I really hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, and I will see you guys in the next one.